क्या आप भी लाइनिंग के साथ में Afghani Salwar बनाना चाहते हो? तो उसमें हम लाइनिंग यानी अस्तर कितना डालें और किस तरह से इसे जॉइन करें, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊंगी कि आप अस्तर वाली Afghani Salwar किस तरह से रेडी कर सकते हो। और यहाँ पे देख लीजिए कि हमने ये Afghani Salwar और Short Frock रेडी किया है, जो दिखने में कितना ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है और बनाने के तरीका भी उतना ही आसान है। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, ये हमने इस तरह से ये हमारे शलवार का फैब्रिक है और यहाँ पे ये हमारा फ्रॉक का फैब्रिक है और इसी के साथ साथ हमने यहाँ पे ये लाइनिंग ली है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले Afghani Salwar रेडी करनी है। तो देख लीजिए ये जो फैब्रिक है ये मुझे कट पीस से मिला था और यहाँ पे ये वन मीटर से भी थोड़ा सा कम है। तो ये जो शलवार हम रेडी कर रहे हैं वो हम पाँच से छः साल की बच्ची के लिए रेडी कर रहे हैं। तो अगर आपके पास वन मीटर फैब्रिक हो तो सफिशिएंट है, इतने फैब्रिक में ये शलवार आराम से बनकर तैयार हो जाती है। तो सबसे पहले हमें इसे क्या करना है कि डबल में फोल्ड करना है। इसके बाद हम इसे फोर फोल्ड में बिछा देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसके ऊपर की साइड में वर्क नहीं है, तो हम ऊपर की साइड इसकी नेफे में जाने देंगे और नीचे से हम इसका बॉटम रेडी करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसे फोर फोल्ड में बिछा लिया है। आप देख लीजिए, इसका मेजरमेंट बता देती हूँ। यहाँ पे इसकी लेंथ ट्वेंटी वन है। ऊपर से हमारा जो बेल्ट है वो टू इंच का आएगा और टू इंच की हमारी शलवार की जो मोहरी है वो आएंगी। तो इस तरह से ये हमारी शलवार की लेंथ रहेगी। मैं आपको फिर से बता देती हूँ कि यहाँ पे हमने ट्वेंटी वन लिया है। और देख लीजिए, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारा क्रॉच होता है ना उसके लिए मार्किंग करेंगे। तो जो ओपन वाली साइड है वहाँ पे हमें क्रॉच के लिए मार्क करना है, तो वो हमने नाइन इंच पे किया है। इस तरह से हम एक लाइन खींच लेंगे और यहाँ पे हमें हल्की सी गोलाई दे देनी है। इसके बाद हम यहाँ पे ये जो शलवार है इसका हम बॉटम लेंगे। तो बॉटम हमें ज़्यादा ही लेना है क्योंकि हमें बॉटम में प्लेट्स डालनी है इसके लिए। तो हम यहाँ पे जो बॉटम ले रहे हैं वो हम ट्वेल्व इंच ले रहे हैं। तो एक निशान हम ट्वेल्व इंच पे लगा देंगे और यहाँ पे देख लीजिए इसे हल्का सा हमें राउंड शेप देना है और ये दोनों निशानों को हम यहाँ पे मिला लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे ये निशानों को हमने मिला लिया और जो हमने मार्किंग की है सेम उसी मार्किंग पे हम कट कर लेंगे। तो और ये जो हमारा बंद वाला फैब्रिक है इसे भी हमें कुछ इस तरह से ओपन कर लेना है। तो यहाँ पे जो शलवार, ये जो फैब्रिक है हमारा, इसकी विड्थ हमारी ज़्यादा नहीं थी। अगर आप थोड़ी बड़ी साइज़ में बना रहे हो तो आप थोड़ा सा ज़्यादा विड्थ वाला फैब्रिक लें। तो इस तरह से हमने ये फैब्रिक को कट कर लिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि इसकी जो लाइनिंग है वो लाइनिंग हम कट करेंगे। तो लाइनिंग के लिए आप कोई भी फैब्रिक ले सकते हो, कॉटन भी ले सकते हो और क्रेप भी ले सकते हो। तो ये फैब्रिक को भी हमें क्या करना है कि फोर फोल्ड में बिछा देना है। तो इस तरह से हम पहले फैब्रिक को भी फोर फोल्ड में बिछा देंगे। इसके बाद इस पर हम मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या मार्किंग करनी है कि जो हमारा हिप साइज़ है उसे हम मार्क करेंगे। तो यहाँ पे हमने ये नाइनटीन इंच इसकी लेंथ ली है आ, क्योंकि हम इसे नीचे तक नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ऊपर तक ही रहने देंगे। हिप हमारा यहाँ पे 9 इंच रहेगा और क्रॉच भी हमारा यहाँ पे 9 इंच रहेगा। तो ऊपर से हम 2 इंच बेल्ट के लिए छोड़ते हुए 9 इंच पे निशान लगा लेंगे और यहाँ पर भी हल्की सी गोलाई दे देनी है। इसके बाद जो हमारा ये लाइनिंग वाला फैब्रिक है, या आप इसे प्लाजो बोल सकते हो, तो इसका जो बॉटम है वो भी हम 9 इंच लेंगे और इस तरह से दोनों निशानों को हमें ये मिला लेना है। मिलाने के बाद सिंपली जो हमने मार्किंग की है उसी मार्किंग पे हम यहाँ पे इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है हमारा, ये भी हमारा कट हो चुका है। जो हमारा स्ट्रेट प्लाजो होता है ना, बस उसी उसी तरह से हमें स्ट्रेट प्लाजो, ये जो Afghani Salwar है लाइनिंग के साथ में हम रेडी कर रहे हैं तो उसमें ये डालना होता है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है, अब इसे हम स्टिचिंग के लिए स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, इस तरह से सीधी साइड रखनी है हमें और इसके ऊपर हमें छोटी-छोटी प्लेट ले लेनी है। तो यहाँ पे हम ये जैसे हम नॉर्मली शलवार में प्लेट्स डालते हैं ना, सेम उसी तरह से हमें ये प्लेट्स डालनी है और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। और ये जो दूसरी वाली साइड है, सेम हमें इसी तरह से करना है कि इस साइड में भी हम बराबर से आसन से आसन मिलाते हुए इसके ऊपर भी हम छोटी-छोटी प्लेट्स डाल लेंगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए, हमने ये प्लेट डालकर इसे रेडी कर लिया है और ये जो हमारा बॉटम है इसे भी हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारी शलवार की मोहरी है उसे हम रेडी करेंगे। तो देख लीजिए, लाइनिंग के साथ हमने ये जो हमारा फ्रॉक वाला फैब्रिक है, वर्क वाला, वो हमने लिया है। तो इसकी लेंथ हमने 3.5 इंच ली है और विड्थ 11 इंच ली है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगाने के बाद हमें क्या करना है कि जो हमने फैब्रिक लिया था बॉटम में एक्स्ट्रा, उसमें हमें इस तरह से छोटी-छोटी प्लेट डालनी है। तो यहाँ पे हम पूरे में ये छोटी-छोटी प्लेट डाल लेंगे। ये जो प्लेट होती है ना बॉटम में, इसी से हमारी Afghani Salwar का लुक अच्छा आता है। तो इस तरह से छोटी-छोटी प्लेट डाल ली हमने। ये फैब्रिक को इसके ऊपर रख के हमें स्टिच कर लेना है, मतलब इसका बॉटम भी रेडी हो जाएगा हमारा। सेम हम दूस-, दूसरे वाले साइड की भी इसी तरह से करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है छोटी-छोटी प्लेट्स लेकर, और ये ऊपर से भी हमारा रेडी है। अब हमें इसके बाद क्या करना है कि यहाँ पे इसका बेल्ट रेडी करना है। तो बेल्ट के लिए हमने ये प्लेन वाला फैब्रिक लिया है। इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे इसकी लेंथ 5 इंच है और विड्थ हमारी 18 इंच है। तो इसे सिंपली हमें इस तरह से दोनों सीधी साइड अंदर की तरफ रखना है और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेनी है। दोनों पैर में हम ऐसे ही करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसके ऊपर ये सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद हमें क्या करना है यहाँ पे कि इनका जो आसन है उसे जॉइन करना है। तो दोनों फिर से सीधी साइड अंदर की तरफ रख लेंगे और आसन के ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे।
आसन के ऊपर सिलाई लगाने के बाद क्या करना है कि जो इसका नेफा है या इसका जो बेल्ट है उसे हमें इस तरह हाफ इंच अंदर की तरफ दबाते हुए पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ पे हमने ये सिलाई लगा ली है और आसन को भी जॉइंट कर लिया है। और इतना पोर्शन हमने ये जो पोर्शन रखा है ये हमने इलास्टिक इंसर्ट करने के लिए रखा है। तो इलास्टिक की जो लेंथ है वो आप आपके बेबी के कमर के हिसाब से ले लें। मैं यहाँ पे 17 इंच ले रही हूँ। आपकी बेबी अगर ज़्यादा हेल्दी है तो आप उसके हिसाब से यहाँ पे ले सकते हो लेंथ। और एक सेफ्टी पिन की हेल्प से इस तरह से ये इलास्टिक को आपको इंसर्ट कर देना है। और इलास्टिक इंसर्ट करने के बाद क्या करना है कि ये जो हमारे शलवार की फाइनल जो फिटिंग होती है वो हमें लगा लेनी है। तो इस तरह दोनों साइड को बराबर से पकड़ेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इसके बाद हमारी ये जो Afghani Salwar है वो रेडी हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमने ये सिलाई लगाकर ये Afghani Salwar को रेडी कर लिया है। अब मैं आपको ये सीधा करके भी बता देती हूँ। तो एकदम सिंपल तरीके से आप ये अस्तर वाली Afghani Salwar रेडी कर सकते हो। तो देख लीजिए इस तरह से कुछ हमने ये इसे रेडी किया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अब इसके साथ में हम क्या करेंगे कि Short Frock भी रेडी कर लेंगे। तो चलिए उसकी शुरुआत करते हैं। तो देख लीजिए ये हमने जो फैब्रिक लिया है ये भी थोड़ा सा हमारा क्रश वाला फैब्रिक है और इसका जो नीचे का साइड है ना उसमें वर्क किया हुआ है। तो ये जो वर्क वाला साइड है वो हम फ्रॉक के फ्रंट पार्ट में ले लेंगे। तो यहाँ पे ये जो फैब्रिक है हमारा, ये हमारा 1 मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा यूज़र बोलते हैं कि आप कपड़े का मेजरमेंट नहीं बताते हो, तो इसलिए मैं यहाँ पे डिटेल में बता रही हूँ आपको कि मैं कितना कपड़ा यूज़ करती हूँ। तो ये 1 मीटर में थोड़ा सा ज़्यादा है, अगर आपके पास 1 मीटर भी रहेगा तो सफिशिएंट है। अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा फ्रॉक है उसका जो ऊपर का पार्ट है उसे हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले उसे लाइनिंग के ऊपर कट करेंगे। तो ये जो टॉप पार्ट की हमने लेंथ ली है वो हमने 12 इंच ली है और उसकी विड्थ हमने 16 इंच ली है। मैं एक बार फिर से क्लियर कर दूँ कि ये जो मैं फ़्रॉक रेडी कर रही हूँ वो मैं 5 से 6 साल की बच्ची के लिए रेडी कर रही हूँ। तो यहाँ पे इसका जो शोल्डर है वो हम 5 इंच लेंगे, आर्म होल भी हमें यहाँ पे 5 इंच लेना है। जो हम चेस्ट का साइज़ लेंगे वो हम 8 इंच लेंगे और वेस्ट हम यहाँ पे 7 इंच लेंगे। और इसमें मैंने मार्जिन को इंक्लूड किया है, मतलब ये मार्जिन के साथ में ये मेजरमेंट है। इसके बाद में हम आर्म होल में हल्की सी गोलाई दे देंगे और साथ ही साथ क्या करेंगे कि यहाँ पर भी हल्की सी हमें गोलाई दे देनी है।
इसके बाद हम नेक के लिए मार्क करेंगे तो नेक की जो विड्थ है वो हम टू इंच लेंगे और उसकी जो डेप्थ है फ्रंट के लिए थ्री और बैक के लिए टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे। और यहाँ पे एक बॉक्स बना लेना है और बॉक्स बनाने के लिए दोनों को भी हमें राउंड शेप दे देना है। फ्रंट और बैक दोनों हम राउंड शेप का यहाँ पे कट करेंगे। तो जो हमने मार्किंग की है उसी मार्किंग पे हम कट कर लेंगे। तो देख लीजिए हमने बैक वाला जो नेक है उसे कट कर लिया है, अब उसे साइड कर लेना है और जो फ्रंट वाला नेक है हमारा उसे हम यहाँ पे कट कर लेंगे, क्योंकि जो हमारी फ्रंट की डेप्थ थी वो थोड़ी सी ज़्यादा थी, इसलिए हम इसे इस तरह से बाद में कट कर लेंगे। तो ये हमारे लाइनिंग के ऊपर फ्रंट और बैक दोनों पार्ट कट हो चुके हैं। अब इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है उसके ऊपर हमें ये रखना है। मतलब देख लीजिए यहाँ पे मैंने ये जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है इस तरह से इसके ऊपर रखना है हमें, और जो सेम साइज़ है वो सेम साइज़ में हमें जो हमारा मेन वाला फैब्रिक है उसे हमें कट कर लेना है। तो लाइनिंग के ऊपर कट करने से क्या होता है ना कि जो मेन वाला फैब्रिक है वो हमारा आसानी के साथ में कट हो जाता है। तो देख लीजिए ये हमने कितनी आसानी के साथ में इसे कट कर लिया है। अब इसके ऊपर सिंपली हमें टॉप स्टिच लगा देनी है। बस आप क्या करें कि ये जैसा है वह वैसे ही हमें इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देनी है। और टॉप स्टिच लगाने के बाद में इसका जो बॉटम वाला पार्ट है उसे भी हम यहाँ पे रेडी कर लेंगे। तो देख लीजिए मैंने यहाँ पे कहा था आपको कि जो वर्क वाला पार्ट है हमारा वो हम फ्रंट में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसकी जो लेंथ ली है वो ट्वेल्व इंच ली है। और इसके बाद में सिंपली यहाँ पे छोटी छोटी प्लेट लेनी है हमें। आप गैदर्स भी ले सकते हो, अगर सुई धागे की हेल्प से आप बनाओगे तो वो भी अच्छा है, और इस तरह से छोटी छोटी प्लेट्स भी ले सकते हो। तो पूरे फैब्रिक को हमें यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है इस तरह से। और सेम हमने बैक वाले फैब्रिक भी इसी तरह से कट किया है। इसकी जो लेंथ है वो भी हमारी ट्वेल्व इंच ही है और यहाँ पर भी हमें छोटी छोटी प्लेट ले लेनी है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो देख लीजिए ये हमने जो हमारा फ्रंट वाला पार्ट है उसके ऊपर हमने ये छोटी छोटी प्लेट ली है और इसे अटैच भी कर लिया है। एकदम आसान तरीके से मैं बता रही हूँ आपको कि किस तरह से रेडी कर सकते हो। इसके बाद हमें क्या करना है यहाँ पे कि इसमें हमें लाइनिंग डालनी है। तो लाइनिंग के लिए देख लीजिए यहाँ पे ये ट्वेंटी सेवन इसकी विड्थ है और इसकी जो लेंथ है वो हमने टेन इंच ही ली है क्योंकि थोड़ा सा छोटा लिया है हमने। तो इसमें भी हम क्या करेंगे, ये हमारा कम फैब्रिक है तो इसमें थोड़ी सी प्लेट्स आएंगी, मतलब जितनी आएंगी सफिशिएंट है, तो उतनी प्लेट्स हमें यहाँ पे ले लेनी है और इसके ऊपर हमें ये सिलाई लगा लेनी है और साथ ही साथ इसका जो बॉटम है उसे भी हम फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ पर आप देख लीजिए कि ये हमने जो लाइनिंग है उसे भी हमने अटैच कर लिया है कुछ इस तरह से।
जिस तरह से हमने फ्रंट वाला पार्ट रेडी किया है सेम उसी तरह से बैक वाला पार्ट भी रेडी किया है। और यहाँ पे हमने बैक पार्ट में जिप लगाई है। अगर आप देखना चाहते हो कि नॉर्मल फुटर से जिप कैसे लगाते हैं तो उसकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब हमें यहाँ पे इसके शोल्डर ज्वाइन करना है। तो यहाँ पे ये शोल्डर ज्वाइन करने के बाद अब हम क्या करेंगे कि जो हमारी ये जो क्रॉस वाली स्ट्रिप होती है ना, ये हमें लेना है और इसके ऊपर पहले टॉप स्टिच लगा लेनी है और इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर एक और सिलाई लगाकर इसे फिनिशिंग दे देनी है। सेम हम दोनों आर्म होल पे इसी तरह से करेंगे और नेक पर भी हमें सेम इसी तरह से जो क्रॉस वाली स्ट्रिप है वो लेनी है और इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लेना है। अब साथ ही साथ हम क्या करेंगे यहाँ पे कि जो हमारी फिटिंग है फ्रॉक की, तो इस तरह से दोनों फैब्रिक को पहले बराबर पकड़ लेना है और यहाँ पे ये हमारी फिटिंग की सिलाई लगा लेनी है। तो हमने ये यहाँ पे ये फ्रॉक जो है हमारा उसे रेडी कर लिया है। आपने देखा ही हमने कितने सिंपल तरीके से रेडी किया है और आप इसकी फिनिशिंग भी देख सकते हो। तो आप भी आपके बेबी के लिए इसी तरह से ये फ्रॉक रेडी कर सकते हो, वह भी एकदम बजट में और कम फैब्रिक में, कुछ ज़्यादा फैब्रिक की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। और देख लीजिए ये हमने Afghani Salwar तो पहले ही रेडी की है और ये दोनों का कॉम्बिनेशन और इसका लुक कितना अच्छा लग रहा है। ये पार्टी वेयर ड्रेस हमारा बनके तैयार हो गया है। आप इसके साथ में दुपट्टा भी ले सकते हो। तो इस तरह से ये देख लीजिए पूरा ड्रेस बनकर तैयार है। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और जाते-जाते चैनल को तो बिल्कुल सब्सक्राइब करके जाइए। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए thank you.